आप में से बहुत से लोग जब ऑनलाइन सामान खरीदेते होंगे तो पहले रिव्यू देखते होंगे और माल लेते होंगे कि अच्छे रिव्यू मतलब अच्छा सामान और बुरे रिव्यू मतलब बुरा सामान लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ये रिव्यू फरजी भी हो सकते हैं हो सकता है आप फरजी पॉस्टिव रिव्यू के खेल को समझते भी हो लेकिन क्या फरजी नेगेटिव रिव्यू यानि वन स्टार रिव्यू के खेल के बारे में जानती हैं नहीं जानते तो जानिये क्योंकि ये खेल जादा बड़ा है दरसल अमेजॉन के प्लेटफॉर्म पर इंडिपेंडेंडेंस सेलर अपने प्रतिदवन्दियों को नुकसान पहुचाने के लिए वन स्टार रिव्यूज का गलत इस्तमाल कर रहे हैं न्यूस नाइट ने कई प्रभावित लोगों से बात की जो मानते हैं कि इस वज़े से उनकी बिक्री पर बुरा सर पड़ा उबोगता अधिकारियों के लिए काम करने वाले एक समों ने बिटेन के एक वाच्टॉक से इस पहलू पर भी जाच करने की अपील की है फरजी रिव्यू के मामले में पहले से यहां जाच चल रही है अमिजॉन ने दावा किया है कि वो रिव्यू के हेर फेर की समस्या से निपटने को लेकर सक्त है हालकि कुछ प्रभावित लोगों का मानना है कि इस समस्या का हल नहीं होगा Amazon के ही आकड़ों की माने तो 2015 में इस अगरणी अमेरिकी टेक कंपनी ने खुद जितना सामान बेचा उससे कही जादा उसके प्लेटफॉर्म पर थर्ड पार्टी वेंडर्स ने विक्रे की Competition और Market Authority का मानना है किसी ब्रिटेन में रिव्यू से प्रभावित होकर 23 अरब पाउंड की ऑनलाइन शॉपिंग हुई है शायद अब आप समझ गए होंगे कि कुछ ऑनलाइन रिटेलर ये गंदा खेल क्यों खेल रहे हैं एक थर्ड पार्टी Amazon seller Johnson Smith ने कहा परिशान करने वाली बात ये है कि आपके पास फाइव स्टार वाले 50 पॉस्टिव रिव्यू हो सकते हैं लिकिन अगर आपको एक या दो वन स्टार रिव्यू मिल गए तो प्रतीस परधा करना मुश्किल हो जाता है फरजी पॉस्टिव रिव्यू के समस्या के बारे में सब जानते हैं पिछली रिपोर्ट्स में नकली रिव्यू देने वाले रोगों को फैक्टरियों का भेंडा फोर किया गया जो मुफ्त सामान के बदले में फाइव स्टार रिव्यू लिखते थे पिछले हपते Financial Times ने खवर छापी थी कि Amazon के कुछ ब्रितानी टॉप रैंक रिव्यूर इस तरह की गतिविदियों में शामिल पाए गए है साब्ताहांत में Amazon ने 20,000 फरजी पॉस्टिव पोस्ट अटाए लेकिन कुछ सेलर मानते हैं कि रिव्यू के हेल फेल के इस खेल में अफ़रजी वन स्टार फीड़एक सबसे बड़ी मुसीवत बन गया है सबस्क्राइब करें हमारे चानल देश आनलाइन पैल्स आफ पीपल और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूले ताकि आप अपडेट रहे हमारे नई वीडियो से